महत्वपूर्ण संविधान संशोधन, पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में होता है। इस संशोधन द्वारा नौवीं अनुसूची को शामिल किया जाता है। दूसरा संविधान संशोधन उन्नीस सौ बावन में होता है। इसमें संसद में राज्यों के प्रतिनिधित्व का निर्धारण किया जाता है कि किस राज्य से कितने सांसद होंगे। सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में होता है। इस संशोधन द्वारा राज्यों का आवासा और दा वर्गों में विभाजन समाप्त कर उन्हें चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित प्रदेश क्षेत्रों में विभक्त किया गया। दसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकसठ में होता है। दादरा और नागर हवेली को भारतीय संघ में शामिल कर उन्हें संघीय क्षेत्र स्थिति प्रदान की गई। बारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ में होता है। इसमें गोवा, दमन दीव भारतीय संघ में एकीकरण किया गया। तेरहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ में होता है। संविधान में एक नया अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर आ थ्री सेवन वन आ जोड़ा गया, जिसमें नागालैंड के प्रशासन के लिए कुछ विशेष प्रावधान किए गए। एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को नागालैंड को एक राज्य की स्थिति प्रदान की गई। चौदहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ में होता है। पांडिचेरी या पुडुचेरी को संघ राज्य क्षेत्र के रूप में प्रथम अनुसूची में जोड़ा गया तथा इन संघ राज्य क्षेत्रों में हिमाचल प्रदेश, गोवा, दमन दीव, पांडिचेरी और मणिपुर में विधानसभाओं की स्थापना की गई। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ में होता है और आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को जोड़ा गया। बाईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अड़सठ में होता है। संसद को मेघालय को एक स्वतंत्र राज्य के रूप में स्थापित करने तथा उसके लिए विधानमंडल और विधान परिषद का उपबंध करने की शक्ति प्रदान की गई। चौबीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में होता है। संसद को मौलिक अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन का अधिकार दिया गया। सत्ताईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में होता है। उत्तरी पूर्वी क्षेत्र के पांच तत्का पांच राज्यों तत्कालीन असम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा तथा दो संघीय क्षेत्रों मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश का गठन किया गया तथा इनमें समन्वय और सहयोग के लिए पूर्वोत्तर सीमांत परिषद की स्थापना की गई। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आता रहता है परीक्षाओं में। इकतीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर में होता है। लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 545 निश्चित की गई। इनमें से 543 निर्वाचित व दो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होंगे। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि संसद या लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी है? 545, जिसमें निर्वाचित होने की संख्या कितनी है? 543। दो मनोनीत होते हैं। कौन से होते हैं ये कमेंट करके बताइए। अगला हमारा संविधान संशोधन छत्तीसवां आता है, उन्नीस सौ पचहत्तर में होता है। सिक्किम को सिक्किम को भारतीय संघ में बाईसवें राज्य के रूप में प्रवेश दिया गया। सैंतीसवां संविधान संशोधन 1975 में होता है। अरुणाचल प्रदेश में व्यवस्थापिका तथा मंत्री परिषद की स्थापना की गई। बयालीसवां संविधान संशोधन, जिसे मिनी constitution कहते हैं, इसका पूरा डिटेल वीडियो मैंने पहले भी बना दिया है। आगे देख लेते हैं इंपॉर्टेंट मिनी constitution बोलते बयालीसवां संविधान संशोधन को उन्नीस सौ छिहत्तर में होता है। इसके द्वारा प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता शब्द जोड़े गए। इसके द्वारा अधिकारों के साथ साथ मूल अधिकारों के साथ साथ मूल कर्तव्यों की स्थापना करते हुए नागरिकों को दस मूल कर्तव्य निश्चित किए गए। नेक्स्ट पॉइंट, लोकसभा तथा विधानसभाओं में कार्यकाल के में एक वर्ष की वृद्धि की गई। नेक्स्ट पॉइंट, नीति निर्देशक तत्व, नवीनतम तत्व जोड़े गए। इसके द्वारा शिक्षा, नापतोल, वन और जंगली जानवर तथा पक्षियों की रक्षा, ये विषय राज्य सूची से निकाल करके समवर्ती सूची में डाले गए। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट आता है, यह व्यवस्था की गई कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल संपूर्ण देश में लागू हो, होगा या हो सकता है। तो आपातकाल की जो व्यवस्था की गई वह तीन सौ बावन अनुच्छेद के अंतर्गत। नेक्स्ट पॉइंट आता है, संसद द्वारा किए गए संविधान संशोधन को न्यायालय में चुनौती देने से वर्जित कर दिया गया। चवालीसवां संविधान संशोधन, इसका भी मैंने पूरा वीडियो डिटेल में बनाया हुआ है। चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में होता है। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट आते हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री तथा लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव विवादों की सुनवाई का अधिकार पुनः सर्वोच्च न्यायालय तथा संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय को दे दिया गया। अगला पॉइंट, संपत्ति के मूल अधिकार को समाप्त कर दिया गया और इसे क्या बनाया गया, एक विधिक अधिकार बना दिया गया। मूल अधिकार था संपत्ति का अधिकार पहले, अब ये विधिक अधिकार बन गया है। अगला पॉइंट आता है, लोकसभा तथा राज्य विधानसभाओं की अवधि पुनः पाँच वर्ष कर दी गई। नेक्स्ट आता है पॉइंट इसी में, मंत्रिमंडल द्वारा राष्ट्रपति को जो भी परामर्श दिया जाएगा राष्ट्रपति मंत्रिमंडल को उस पर दोबारा विचार करने के लिए कह सकेंगे, लेकिन पुनर्विचार के बाद मंत्रिमंडल राष्ट्रपति को जो भी परामर्श देगा राष्ट्रपति उस परामर्श को अनिवार्यता स्वीकार करेंगे, राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य होगा। अगला पॉइंट आता है, व्यक्ति के जीवन और स्वतंत्रता के अधिकार को शासन के द्वारा आपातकाल में भी सीमित नहीं किया जा सकता। बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी में होता है। इस संशोधन द्वारा संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई है। दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है? यह राजनीतिक दल बदल पर कानूनी रोक लगाने के लिए, यानी कि कोई भी नेता या कोई भी संसद का सदस्य या राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद अगर कोई दल बदलता है, पार्टी बदलता है, उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाती है। पचपनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छियासी में होता है। अरुणाचल प्रदेश को भारतीय संघ के अंतर्गत राज्य का दर्जा दिया गया। छप्पनवां संविधान संशोधन उन्नीस में होता है। इसमें गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा देने तथा दमन एवं दीव को नया संघीय क्षेत्र या केंद्र शासित प्रदेश बनाने की व्यवस्था की गई। इकसठवां संविधान संशोधन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डबल स्टार लगाइएगा। ये उन्नीस सौ नवासी में होता है। मताधिकार के लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। जो आज हम वोट डालने की आयु या वयस्क होने की आयु हमारी 18 वर्ष है, पहले 21 थी। इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी द्वारा इक्कीस से 18 वर्ष कर दी गई। नेक्स्ट पैंसठवां संविधान संशोधन 1990 में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति आयोग के गठन की व्यवस्था की गई। दोस्तों अगला टॉपिक जल्द लेकर आएंगे। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। Thanks for watching.